हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉक्टर दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital में। दोस्तों, हम में से कोई जाना नहीं चाहता कभी भी अस्पताल, कभी भी सर्जरी टेबल पे नहीं जाना चाहता, मगर हमारी मजबूरी कहिए या फिर हमारी लापरवाही, हमें अस्पताल भी जाना पड़ता है, सर्जरी टेबल को भी फेस करना पड़ता है। दोस्तों, मर मर के घुट घुट के जीने से अच्छा है अच्छा हेल्दी लाइफ हम जिए, नेचुरल लाइफ जिए और दवाई से दूर रहें। यही हमारा मकसद है, यही हमारा विजन है, यही हमारा मिशन है। आज हमारे साथ हैं नैन्सी, जो फिटनेस पे काम करती हैं। पहले भी कई वीडियो इनको लेके मैंने बनाया हूं, आज भी बना रहा हूं दोस्तों। और साथ में आपको ये आज हम बताने वाले हैं कि कैसे आप एक टॉवेल के माध्यम से अलग-अलग Exercise करके अपने आप को फिट रख सकते हो, अपने घुटने को, अपने काफ मसल्स को, खास करके अपना सर्वाइकल और शोल्डर वगैरह को मजबूती दे सकते हो। इसके फ्लेक्सिबिलिटी, मोबिलिटी को बढ़ा सकते हो और अपना ब्लड सर्कुलेशन, एनर्जी की फ्लो को अच्छा कर सकते हो। दोस्तों, मैं अपनी किताब my health in my hand में बहुत सारी ऐसे टिप्स आप लोग को दे रखा हूं, समझाने को कोशिश किया हूं और 10 साल की मेहनत है, online Amazon पे अवेलेबल है। हिंदी वाली किताब है नैन्सी जो पकड़ी है, और ये दोस्तों अंग्रेजी वाली किताब है my health in my hand. जो लोग नहीं मंगाए हो और हमें चाहते हो कि हमारी हेल्प आप तक पहुंच सके, मैं आप तक पहुंच सकूं, तो तत्काल देर किए बिना online Amazon से इसको मंगाएं, इसका लाभ उठाएं। acupressure की पूरी नॉलेज और ayurveda की पूरी ज्ञान इस सब में जो दे रखा हूं, इसका लाभ दोस्तों उठा के अपने आप को निरोग रखो, फिट रखो। इसमें दोस्तों टॉवेल का हम लोग हेल्प लेंगे। एक टॉवेल दोस्तों लेता हूं, पहले गर्दन से शुरू करते हैं। सर्वाइकल का Exercise आप टॉवेल के माध्यम से कैसे करोगे एक बार देख लो इस तरीके से। और आप पूरी दबाव डालेंगे गर्दन का टॉवेल के ऊपर, इसको सिर्फ स्टैंड बाई करके रखेंगे, यानी टॉवेल को पकड़ा गया है मगर जो दबाव है गर्दन और सिर के माध्यम से पीछे की तरफ दिया जा रहा है। ये एक तरह से ट्रैक्शन मोड में आप ले रहे हो अपने सर्वाइकल और स्पाइन को दोस्तों। ऐसे 10 सेकंड रोकिए, फिर रिलैक्स्ड हो जाइए। फिर से 10 सेकंड रोकना है और दोस्तों रिलैक्स्ड होनी है। और एक बार देख लीजिए, तीन तीन बार कम से कम रिपीट करिएगा।
और फिर रिलैक्स्ड होना है। उसी तरीके से अलग-अलग डायरेक्शन में भी दोस्तों आप कर सकते हो, जैसे कि ये इस तरीके से इस पोजीशन में भी आप कर सकते हो और रिलैक्स्ड हो। इस तरीके से फिर अपोजिट डायरेक्शन में भी दोस्तों आप कर सकते हो। देखिए, दबाव आप अपने गर्दन और सर से ही दोस्तों देना है, इस चीज को याद रखिए। इससे आपका एल्बो, आपका रिस्ट हो गया, शोल्डर हो गया, सर्वाइकल, हर एक जगह पे दोस्तों पूरा कंप्लीट स्ट्रेचिंग मिल जाती है। ठीक है, इसके साथ साथ दोस्तों आपको एक Exercise और बताते हैं। देखिए यहाँ पे जैसे इन्होंने, हाँ, ये दबाव आपको डालना है, जिससे आपका शोल्डर पूरा देखो कंप्लीट स्ट्रेच हो रही है, पूरी दबाव यहाँ पे आ रही है। और इस तरीके से आप अपना दबाव जो है सामने की तरफ कर रहे हो। रिलैक्स हो जाइए, फिर से दोबारा रिपीट करें। बहुत ही बेहतरीन Exercise है, इससे आप अपना जॉइंट की फ्लेक्सिबिलिटी, मूवेबिलिटी दोस्तों बढ़ा सकते हो। रिलैक्स। अब आपको हम लेग का उसी तरीके से जैसे गर्दन का आपने कर रहे हो उसी तरीके का आप लेग, नी वगैरह के लिए कर सकते हो। एक बार देख लीजिए, इसमें आपका हिप जो है वो आपका इस लेवल पे आ जाता है, हिप नीचे रहता है। और ये देखो, ये भी एक बहुत ही बेहतरीन Exercise है। और इस तरीके से आप एक पोजीशन में 15 सेकंड तक रोक के अपने आप को रखिए। कुंभक या बाह्य कुंभक किसी भी पोजीशन में रहिए। कुंभक यानी सांस रोक के रखना, बाह्य कुंभक यानी सांस बाहर करके आना। और इस पोजीशन में आप थोड़ा सा अपने आप को मूवमेंट भी दे सकते हो दोस्तों। ये देखो, इसका पूरा स्ट्रेचिंग आपका गर्दन, शोल्डर और आपका इधर घुटना, कमर, हिप और पूरा काफ मसल्स तक ये आ रहा है। इसमें आप इस तरीके से रिलैक्स्ड हो जाइए। फिर से करके दिखाते हैं एक बार फिर देखिए, ये देखो, ये पोजीशन में आपको आना है दोस्तों और इस तरीके से रिलैक्स्ड रहें और थोड़ा सा अपना मूवमेंट भी दोस्तों ऐसे कर सकते हो, हल्का सा मूवमेंट भी आप कर सकते हो इस तरीके से, एंड रिलैक्स्ड। इसको आपने 4 बार, 5 बार, 6 बार तक भी दोस्तों कर सकते हो। और इसी चीज को अगर हम ऐसे करना चाहें, टॉवेल को एक पैर में देके इस तरीके से, और ये पैर नीचे रह रहा है और एक पैर ऐसे ऊपर जा रहा है, इसे भी 10 से 12 सेकंड आप रोक के कर सकते हैं। फिर दूसरे लेग पे ये वाले इस तरीके से आप पूरा स्ट्रेच कर रहे हो। ठीक है, 5-5 बार के रिपीटेशन भी आप दोस्तों कर सकते हो।
और जितना आप ले पाते हो उतना जरूर लें। ये देखो इस पोजीशन में रहो, देखो बेहतरीन Exercise दोस्तों, करोगे तो पाओगे। तो अब आपको और एक Exercise हम दिखाते हैं। जैसे कि कई बारी आपको पैर की Exercise करनी है, यहाँ आपको घुटने में दर्द है, तो आपको क्या करनी है, हाथ को दोनों साइड में रखना है, इससे दबाव नहीं डालनी है, दोनों घुटने से दबाव डालनी है। ये थोड़ा सपोर्ट के लिए इस्तेमाल करनी है। ये दबाव आपको डालनी है दोनों घुटने का साइड से, इस तरीके से, ठीक है, गर्दन सीधे। और ये दबाव आप डालते हो तो ये दोनों आपका स्ट्रेच होके आगे रहता है। और एक बार ऐसे करना है, फिर एक बार ऐसे करना है, टाइट यहाँ पे रखनी है। इसको आप 10 बार 15 बार भी दोस्तों कर सकते हो। एक बार ऐसे में और यहाँ टाइट करनी है, और एक बारी अंदर की तरफ करके देखो। टॉवेल को अच्छे से भी अगर आप रोल करके रखना चाहते हो, नीचे से भी आप कर सकते हो इस तरीके से। ये देखो सेम थिंग, हाथ साइड से रहेगा, वेरी गुड। ये अंदर की तरफ आ रहा है दोस्तों इस तरीके से, और ये बाहर जा रहा है। सब में 5-5 सेकंड रोको, इधर 5 सेकंड्स और फिर ऐसे 5 सेकंड। और दबाव कहाँ रहना है, सारा टॉवेल के ऊपर रखना है। और इसको थोड़ा उठा के भी आप कर सकते हो इस तरीके से, ऐसे भी कर सकते हो ये पोजीशन में, फिर रिलैक्स करके ऐसे पोजीशन में, और इसको भी ऊपर उठा के भी आप कर सकते हैं इस तरीके से। ये 10 टाइम्स 15 टाइम्स तक भी किया जा सकता है। और एक बार करके दिखाइए, अंदर को खींचें, वेरी गुड। प्रॉपर पोजीशन समझें फिर करें। फिर देखो ऐसे दोस्तों करनी है। तो दोस्तों रेगुलर Exercise आपको करनी है अलग अलग तरीके से, अलग अलग माध्यम से। इसको क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज थोड़ा ऐसे घुमा भी सकते हो, ऐसे, फिर अपोजिट डायरेक्शन में, वेरी गुड। एक अब दिखाएंगे हम पेट के बल लेट के कैसे किया जाता है। ए पैर को हल्का सा जमीन से ऐसे उठानी है, ए पोजीशन में आना है ऐसे, ये रोकना है 10 सेकेंड और फिर रिलैक्स्ड होना है। फिर दूसरा पैर इस तरीके से। इसका पूरा असर यहां तक आता है। किसी को अगर कमर में ज्यादा दर्द है तो इसको ज्यादा मत करना, अगर करें तो किसी को कहें यहाँ पे प्रेशर डाल के ऐसे रखने के लिए, कोई घर में होगा ऐसे दबाव डाल के रखें फिर करें। अगर कमर में दर्द है तो करिए।
वेरी गुड। यहाँ दबाव रखेंगे तब जाके वहां पे करना है। फिर डाउन, फिर दूसरा, इस पैर को भी फोल्ड करनी है और इस पैर को भी फोल्ड करनी है। अब दोनों हाथ से इसको पकड़नी है। वेरी गुड। इसको थोड़ा ऊपर हल्का सा उठानी है। हम्म, ये थोड़ा सा स्ट्रेच करनी है आपको इस तरीके से। फिर रिलैक्स्ड, और एक बार करके दिखाते हैं। देखिए ये इस तरीके से आपको करके, अगर कोई हो घर में, यहाँ थोड़ा बीच में कमर में, अगर कमर में दर्द है तो बीच में थोड़ा सा आप हेल्प लीजिए, यहाँ पे सपोर्ट करें, फिर दबाव डाल के इसको खींचिए एंड रिलैक्स्ड। ठीक है, आपको जाते जाते भुजंगासन दिखा देते हैं। पीछे से पहले दिखा देता हूं, फिर उसके बाद सामने से दिखाएंगे। हाथ इसमें दोस्तों चेस्ट के पास रखा जाता है और धीरे धीरे सांस लेते हुए आपको ऊपर आनी है। वेरी गुड। नाभि आपका जमीन के पास यानी फ्लोर के पास ही रहती है। ये मैं आपको पहले पीछे से दिखा दिया। वेरी गुड। ऐसे 10 से 15 सेकंड आपको रोकनी है, फिर सांस छोड़ते हुए नीचे जाएंगे। इसको कुंभक या बाह्य कुंभक दोनों पोजीशन में कर सकते हैं। भुजंगासन अच्छे से देखिए। फिर सांस छोड़ते हुए धीरे धीरे नीचे आना है। एक बार अच्छे से और एक बार देख लो। वेरी गुड। यानी सांप के तरह अगर आपको बढ़िया एनर्जी चाहिए तो हर रोज आप भुजंगासन कम से कम 15-20 बार करें। इस तरीके से अलग-अलग Exercise हम आपको बता रहे हैं, आपको करना चाहिए और सटीकता के साथ करोगे तभी दोस्तों बढ़िया रिजल्ट आएगा। हमारी प्रयास है आपको सटीक मार्गदर्शन कर सकें, टेक्निकलिटी दे सकें। करना आपका जिम्मेदारी है, करोगे तो दोस्तों पाओगे। ये जो चीजें बता रहे हैं, सिखा रहे हैं, ये करना जरूरी है, क्योंकि फिजिकल Exercise हमारा कम हो गया तभी तो प्रॉब्लम हो रही है। और लॉकडाउन के समय, कोविड के टाइम, ये सब में तो हमारी बाहर निकलना, घूमना फिरना, ये सब बंद है या कम हो गया है। इसलिए ये सब Exercise आप घर में प्रैक्टिस करोगे तो आपको बहुत लाभ होगा और इसका फायदा उठाओ। और किताब दोस्तों जरूर मंगाओ, ऑनलाइन अमेज़न से मंगाओ, जिससे आपको मार्गदर्शक की तरह काम करे, गाइड की तरह किताब काम करेगा। उसके आधार पर आप अपना जीवन को बढ़िया करोगे। किताब अच्छी बात होती है, मैंने तो बहुत सारी किताब पढ़ा, आपको भी बता रहा हूँ किताब पढ़ने के लिए, दवाई खाने के लिए नहीं कह रहा हूँ, क्योंकि स्टीरॉयड वाली दवाई खाने से अच्छा है देसी दवाई के नाम में जो स्टीरॉयड मिलाया जा रहा है, अफीम मिलाया जा रहा है, वो सबसे बचने के लिए आपको अपने घर का, अपने किचन के अंदर जो चीज़ें अवेलेबल है उसके आधार पे Exercise करके, acupressure के माध्यम से, आयुर्वेदिक home remedies के माध्यम से अगर फिट रह सकते हो, बड़ी बड़ी बीमारी से बच सकते हो, इससे अच्छी बात दोस्तों क्या है। तो इसी बात के साथ इस वीडियो को यहीं पे दोस्तों समाप्त करता हूं। जय हिंद, जय भारत।